साथियों, हमारी यहां कहा जाता है, ज्यान वानेन सुखवान, ज्यान वानेव जीवती, ज्यान वानेव बल्वान, तस्मात ज्यान मयोभव, अर्थात, जिसके पास ज्यान है, वही सुखी है, वही बल्वान है. और वास्तों में वही जीता है जिसके पास ज्ञान है इसलिए जब भारत के पास नालंदा जैसे विश्व विद्याले थे तब भारत सूख और समरुद्धी के सिखर पर था जब भारत के पास तक्स सीला जैसे संस्थान थे तब भारत का विज्ञान विश्व को गाइड करता था भारत की सम्रुद्ध सिख्षा विवस्ता भारत की सम्रुद्धी की वाहग थी ये वो समय था जब दुनिया की जीडीपी में बहुत बड़ा शेर भारत का होता था लेकिन गुलामी के सैंक्रों वर्षों के कालखंड ने हमारे सिख्षा के मंदिरों को इन एजुकेशन सेंटर्स को तभा कर दिया और जब भारत का बहुधिक प्रवाह रुका तो भारत की ग्रोथ भी थम गही लंबी गुलामी के बात देश आज़ाद हुआ इस दोरान आज़ादी के भावनात्मक जवार को एक मुर्द रूप देने में भारत की युनिवर्सिटीज ने एक एहम भूमी का निभाई थी इनके जरिये एक ऐसी युवा पीड़ी खड़ी हुई जो उस समय के आधोनिक विश्व को ललकार सकती थी दिल्ली उनिवर्सिटी भी इस मुवमेंट का एक बड़ा सेंटर थी डियू के सभी स्टुडंस वो चाहे किसी भी कोर्स में हो वो अपने संस्थान की इन जड़ों से जरूर परिचित होंगे अतीत की ये समझ हमारे अस्तित्व को आकार देती है आधर्शों को आधार देती है और भविश्य के विजन को विस्तार देती है कर देती है